हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, यूपी बोर्ड के द्वारा ये viral पेपर किया गया है और यही पेपर आपके 2024 के एग्ज़ाम में आने वाला है। फ्रेंड्स, इस पेपर के यहाँ संपूर्ण हल कराने वाले हैं। आप इस पेपर का संपूर्ण हल कर लीजिए और 100% गारंटी आपको देते हैं कि जिस प्रकार का यूपी बोर्ड के द्वारा ये पेपर वायरल किया गया है, यही पेपर आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में पूछा जाएगा। यहाँ पे हम गणित के संपूर्ण जितने भी बहुविकल्पी प्रश्न हैं अदम हल करेंगे और साथ में आपको सभी को बताएंगे कि कैसा प्रश्न यूपी बोर्ड के द्वारा जारी किया गया है। ठीक है, देखिए आपको ये पेपर हल करने के लिए बोर्ड के एग्ज़ाम में जो समय दिया गया है तीन घंटा पंद्रह मिनट का समय दिया गया है और जो ये पेपर रहेगा जिसका पूर्णांक रहेगा सत्तर नंबर का रहेगा। ठीक है, इसके कुछ निर्देश दिए गए हैं, इस निर्देश को जानना आपके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए इसमें जो पंद्रह मिनट का समय रहेगा आपको इस प्रश्न पत्र को पढ़ने के लिए समय मिलेगा। ठीक है, अब यहाँ पे सामान्य निर्देश दिए गए हैं, इस सामान्य निर्देश के जो मुख्य पॉइंट है आपको बताते हैं। ठीक है, देखिए यहाँ पे इस प्रश्न पत्र के दो खंड हो गए। खंड अ में जो होगा बीस अंक का बीस प्रश्न बहुविकल्पी रहेगा, जिसे आपको ओ एम आर सीट पर क्या करना रहेगा, हल करना रहेगा। ठीक है, देखिए ओ एम आर सीट पर आपको किसी प्रकार के काट पीट नहीं करना है, न उस पर इरेजर का प्रयोग न वाइटनर का प्रयोग करना है। ठीक है, अब देखिए अगला पॉइंट आपका है कि खंड ब रहेगा। ठीक है, जिसमें पचास अंक का वर्णात्मक प्रश्न रहेगा, जिसे आपको उत्तर पुस्तिका पर लिखना रहेगा। ठीक है, देखिए इसमें जो है टोटल कितने, कुल कितने प्रश्न रहेंगे, पांच प्रश्न रहेंगे और प्रत्येक प्रश्न के स्पष्टता जितने भी उसके अंक है आपको सामने लिखा रहेगा। और ये प्र, ये है कि प्रश्न अंक उनके सम्मुख अंकित किए गए हैं। जितने भी मेन, मेन पॉइंट है, देखिए आपको इसमें खंड दो खंड रहेंगे, खंड अ और ब, सीधा सीधा समझ लीजिए। अ में बीस अंक का बहुविकल्पी प्रश्न रहेगा और पचास अंक का वर्णनात्मक प्रश्न रहेगा और ओ एम आर सीट पर बहुविकल्पी प्रश्नों को करना है और उत्तर पुस्तिका पे आपको लिखित परीक्षा रहेगा। ठीक है, तो ये आपको कुछ निर्देश दिए गए हैं जो आपको बता दिए हैं, निर्देश पहले से जानते रहिएगा। यह एकदम रियल पेपर है फ्रेंड्स, यूपी बोर्ड के द्वारा जो वायरल किया गया है पेपर एकदम रियल है ना, तो इसका यहाँ पे संपूर्ण आप हल जरूर देखिए। देखिए यहाँ पे आपका खंड अ है, ठीक है, जिसमें बहुविकल्पी प्रश्न आता है। इस बहुविकल्पी प्रश्न का यहाँ पे संपूर्ण हल देखते हैं पहले। देखिए पहला प्रश्न आपसे बोर्ड के द्वारा पूछा गया है कि किन्हीं दो संख्याओं का एलसीएम साठ तथा एचसीएफ तीस तीन है, एक संख्या बारह है तो दूसरी संख्या होगा, ये एक नंबर का है। ठीक है, कितने नंबर का है, एक नंबर का। ये ऑप्शन सामने है, बीस होगा, पंद्रह होगा, एक सौ अस्सी होगा, छत्तीस होगा। देखिए इस प्रश्न को कैसे आप हल करेंगे, यहाँ पे देखिए आपका फार्मूला होता है, इसको याद रखिएगा, पहली संख्या, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या, दूसरी संख्या, पूरा डिटेल में बताने वाले हैं फ्रेंड्स, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। ठीक है, आपका ल स गुणे म होता है। क्या होता है? लस गुणे म होता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे जो पहली संख्या है, एक संख्या दिया है यहाँ पे बारह, तो बारह रखेंगे। यहाँ पे दूसरी संख्या पूछ रहे थे, दूसरी संख्या, ठीक है, दूसरी संख्या बराबर लसा मतलब एलसीएम देखिए कितना दिया है, साठ दिया था, साठ रखिए। और मतम मसा मतलब होता है एच सी एफ कितना दिया है, तीन है तो तीन कर लीजिए। यहाँ दूसरी संख्या ज्ञात कर रहे थे, यहाँ पर लिखिए दूसरी संख्या, दूसरी संख्या बराबर साठ गुणे तीन, ये बारह गुणे पक्षांतर करेंगे बटा के बारह हो जाएगा, बारह के बारह, बारह पच्चीस साठ, गुणा कर लीजिए पाँच तीन पंद्रह, तो आपकी दूसरी संख्या कितना आया पंद्रह ना, तो इसका सही जवाब कौन सा होगा, सेकेंड वाला सही हो जाएगा। तो जितने भी प्रश्न हैं इसमें सभी आपको एकदम डिटेल में बताने वाले हैं फ्रेंड्स, ठीक है, इसीलिए कह रहे हैं बार बार कि वीडियो आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। देखिए आपके सामने अगला नंबर का प्रश्न है, दूसरा नंबर का, देखिए क्या है कि एक शून्यतर परिमेय संख्या और एक अपरिमेय संख्या का गुणनफल होता है। ये एक नंबर का है। ऑप्शन है सदैव अपरिमेय संख्या होगा, सदैव परिमेय संख्या होगा, परिमेय या अपरिमेय संख्या एक होगा। देखिए शून्यतर परिमेय संख्या का मतलब होता है प्राकृतिक संख्या, जैसे एक दो तीन होता है ना, उसमें कह रहा है कि एक शून्यतर, जैसे मान लीजिए यहाँ पे एक संख्या शून्यतर संख्या तीन ले लिए, एक अपरिमेय संख्या मान लीजिए हम करड़ी में दो ले लिए, इसका गुणा करेंगे तो तीन करड़ी में दो ही होगा। ये बताइए कि क्या है आपका अपरिमेय संख्या ना, याद रखिएगा कि शून्यतर परिमेय संख्या रहेगा और एक अपरिमेय संख्या का जो गुणनफल होता है सदैव आपका अपरिमेय संख्या ही होता है, जिसका सही जवाब पहला वाला होगा, ठीक है। अब देखिए आपका अगला नंबर का सवाल क्या है, इसको ध्यान दीजिएगा। रेखा युग्म समीकरण यक्स प्लस दो वाई माइनस पाँच इक्वल टू जीरो और चार यक्स प्लस आठ माइनस बीस इक्वल टू जीरो के हल होंगे। आपको बताना है कि केवल एक अद्वितीय हल होगा, अपरिमित रूप से अनेक हल होंगे, कोई हल नहीं होगा या दो हल होंगे। ये कितने नंबर का है, एक नंबर का। देखिए इस सवाल को कैसे हल करेंगे, पहले इसकी तुलना करते हैं किससे, A one x plus B one y plus C one equal to zero, इससे तुलना करेंगे। इधर इसका तुलना करेंगे A two x B two y plus C two equal to zero से तुलना करेंगे। तो देखिए अब इसमें अनुपात ज्ञात करते हैं, ठीक है, अनुपात पहले ज्ञात करते हैं। तो देखिए ये सामने जो लिखा है ए वन का मान यक्स, ए वन का मान देखिए यहाँ पे एक है, बी वन का मान दो है और सी वन का मान माइनस पाँच। इसी तरह ए टू का मान चार है, बी टू का मान आठ है और सी टू, सी टू का मान कितना है माइनस बीस है। इसका अनुपात ज्ञात कीजिए। देखिए अनुपात ज्ञात करेंगे तो ए वन अपान ए, देखिए A one upon A two होता है, देखिए फार्मूला क्या होता है, A one upon A two बराबर B one upon B two बराबर C one upon C two, ये फार्मूला होता है। इसमें मान रखिए, देखिए ए वन का मान कितना है, एक है, अपान ए टू का मान कितना है चार बराबर बी वन का मान कितना है, देखिए इधर से देखेंगे दो है और यहाँ से देखेंगे बी टू का कितना है आठ है बराबर सी वन का मान देखिए माइनस पाँच है अपान और सी टू का मान कितना है माइनस बीस है, ठीक है। देखिए ये एक बटा के चार है, ये दो एक दो, दो दो के चार कितना हो जाएगा एक बटा के चार हो जाएगा, ये माइनस माइनस कटेगा, ये बीस है ना, देखिए बीस, पाँच के पाँच, पाँच चौको बीस, यानी एक बटा के चार हो जाएगा। देखिए यहाँ पे चारों मान क्या है आपस में बराबर आ रहा है, यानी A one upon A two, B one upon B two, C one upon C two, जब चारों मान बराबर होता है तो देखिए तीनों जब अनुपात आपस में बराबर होता है तो इसका मतलब होता है कि उसके अनेक हल होते हैं। कितने हल होते हैं? अनेक हल। तो इसमें देखिए कौन सा ऑप्शन सही होगा, सी वाला, अपरिमित रूप से कितने हल होंगे? अनेक हल, यानी A one upon A two बराबर B one upon B two बराबर C one upon C two, जब हल करते हैं और बराबर ये मान तीनों आता है तो उसके अनेक हल हो जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आप चौथा नंबर का सवाल क्या है, बहुत सिंपल है। वह सबसे बड़ी संख्या जिस जिससे सत्तर और एक सौ पच्चीस को विभाजित करने पर क्रमशः शेषफल पाँच और आठ प्राप्त होता है, ठीक है। यहाँ पे एक शब्द ध्यान दीजिएगा, जब बड़ी से बड़ी कहेगा ना तो वहाँ पे आपको निकालना रहता है एच सी एफ। क्या निकालना रहता है? एच सी एफ। इसका ध्यान दीजिए, क्या निकालेंगे आप? एच सी एफ निकालना रहता है ना। अब देखिए यहाँ पे जब इस सत्तर और एक सौ पच्चीस को विभाजित करते हैं तो कितना शेषफल पाँच और आठ बचता है। तो देखिए इसमें क्या करते हैं कि सत्तर, देखिए सत्तर में से देखिए पाँच शेषफल बच रहा है तो यहाँ से पाँच घटा देंगे, ठीक है, तो कितना हो जाएगा पैंसठ होगा। फिर देखिए एक सौ पच्चीस में से कितना आठ घटाएंगे, क्योंकि यहाँ पे शेषफल क्रमशः बच रहा है, यानी एक सौ पच्चीस में से क्या करेंगे आठ घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, घटाए एक सौ सत्रह। अब देखिए पैंसठ और एक सौ सत्रह का एच सी एफ निकालिए, देखिए पैंसठ का निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, देखिए पहले इसका गुणनखंड कीजिए पैंसठ का, इसका आएगा पाँच गुणे तेरह, ठीक है, एक सौ सत्रह के कीजिए गुणनखंड करेंगे तो कितना आ जाएगा तीन गुणे तीन गुणे तेरह, ठीक है। अब देखिए एच सी एफ निकालने का मतलब कैसे निकाला जाता है H C F. H C F का मतलब होता है जो दोनों में कॉमन होगा वही एच सी एफ होगा। तेरह हो गया ना, तो यहाँ पे क्या होगा एच सी एफ तेरह। देखिए इसका सही जवाब क्या होगा ए वाला। देखिए आपको इतना करने की भी जरूरत नहीं थी, आप इसमें क्या करते हैं उस संख्या को ढूंढते जिससे ये दोनों संख्या, जैसे तेरह का भाग पैंसठ में देंगे तो ये भी कटेगा और तेरह का भाग एक सौ सत्रह में देंगे तो कट जाएगा ना। तो यहाँ पे क्या होता है आंसर आपका पहला वाला सही हो जाता है तेरह, ठीक है, समझ में आ गया कैसे इस सवाल को हल करना है। इसको जरूर प्रैक्टिस कर लीजिएगा, ये आपके दो हज़ार चौबीस के बोर्ड के एग्जाम में जरूर आएगा, ठीक है। अब देखिए अगला नंबर जो पांचवा नंबर का सवाल है, इसको कैसे आपको हल करना है ध्यान दीजिएगा। तीन के प्रथम पांच गुणजों का योग पूछ रहा है, ठीक है। तो पहले तीन के प्रथम पांच गुणज लिखिए। अब गुणज का मतलब होता है जैसे तीन का गुणज लिखेंगे तो तीन का पहाड़ा पढ़िए, देखिए तीन के तीन, तीन दूना के छः, तितली के नौ, तीन चौक को बारह, तीन पाँच पंद्रह, ठीक है, तीन पाँच पंद्रह, कितना हुआ एक दो तीन चार पाँच, या तीन के पाँच गुणज लिख लिए। अब इसको आपस में क्या करेंगे जोड़ लीजिए। देखिए तीन और छः नौ, नौ नौ अट्ठारह, अट्ठारह में बाईस जोड़िए कितना होगा तीस, और तीस और पंद्रह पैंतालीस, कितना हुआ पैंतालीस, यानी कि तीन के प्रथम पाँच गुणज का योग कितना हुआ पैंतालीस हुआ। इसका सही जवाब पहला वाला सही होगा, ठीक है।
समझ में आ गया होगा इस सवाल कैसे लगाना है आपको बोर्ड के एग्जाम में। अगला सवाल देखिए, यहाँ पे ध्यान दीजिए, ठीक है। देखिए यहाँ पे सवाल क्या है आपका छठवां नंबर का कि द्विघात समीकरण दो एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स प्लस तीन बराबर जीरो के बारे में निम्न कथनों पर विचार कीजिए, ठीक है। आपको यहाँ पे विचार करना है। ऑप्शन दिया है दिए गए समीकरणों के विविक्तकर शून्य से कम होंगे। अगला दिया है समीकरण के कोई मूल वास्तविक नहीं है, समीकरण के विविक्तकर शून्य है, समीकरण के मूल वास्तविक है। निम्नलिखित में से सही उत्तर का चयन कीजिए, ठीक है। इसके ऑप्शन को दिखाएंगे, पहले इस सवाल को हल करते हैं। देखिए जब इस प्रकार का सवाल मिलेगा तो पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे सवाल में कि यहाँ पे क्या कीजिए कि A x square plus B x plus C बराबर जीरो से तुलना कीजिए। तो यहाँ ए का मान कितना आया, जब तुलना करेंगे तो ए का मान दो आया और बी का मान कितना आएगा माइनस चार आया और सी का मान कितना आया तीन है ना, तीन कर लीजिए, ये तुलना कर लीजिए। अब यहाँ पे आपको क्या करते हैं B square minus four A C निकालते हैं, ठीक है। चलिए निकालते हैं। बी का मान कितना है माइनस चार, तो माइनस चार का स्क्वायर कर लीजिए, माइनस चार गुणे ए का मान कितना है दो और सी का मान कितना है तीन। देखिए चार के स्क्वायर सोलह होगा, माइनस चार दूना के आठ, आठ त्रिके चौबीस, और घटाएंगे तो कितना आ रहा है माइनस आठ। अब ये बताइए कि माइनस आठ क्या है, शून्य से छोटा है ना, तो देखिए शून्य से क्या हो जाएगा छोटा हो जाएगा, माइनस आठ जो है शून्य से छोटा। दिए गए विविक्तिकर जो है शून्य से कम है, देखिए शून्य से कम आया तो ये ऑप्शन आपका सही होगा। अब देखिए यहाँ पर कह रहा है समीकरण के मूल वास्तविक नहीं है, तो आप फ्रेंड्स को बार बार बताएं कि जब ये जीरो से विविक्तिकर जो होता है B square minus four A C का मान जीरो से कम होता है तो उसका मान जो होता है मूल वास्तविक नहीं होता है। यहाँ पर इसका दोनों ऑप्शन सही होगा। अब चलिए इसके ऑप्शन को देखते हैं, तो आपको ऑप्शन देख के पता चलेगा कैसे इसका सही जवाब लगाना। देखिए यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, देखिए उसी प्रश्न का ये ऑप्शन है, यहाँ पे ए और बी दोनों सही था तो इसका सही जवाब क्या होगा, पहला वाला सही हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ गया होगा। अब देखिए सातवां नंबर का सवाल आपको कैसे लगाना है। यहाँ पे दिया है ए ओ बी सी एक आयत है जिसके तीन शीर्ष, देखिए ए का दिया जीरो कामा तीन, ओ का दिया है जीरो कामा तीन और यहाँ पे दिया है पाँच कामा जीरो, इसका विकर्ण होगा। देखिए इस सवाल को आपको कैसे लगाना है, देखिए पहले ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे एक आयत है तो पहले एक आयत बना लीजिए। देखिए ये आयत बना लेते हैं, ये आपका आयत हो गया। यहाँ पे ए, ठीक है, देखिए ए ओ बी दिया, ए ओ बी सी, ठीक है। अब यहाँ पे निर्देश एक, एक कितना दिया जीरो कामा तीन, ठीक है। बी का कितना दिया है, ओ का कितना दिया है जीरो कामा तीन दिया है। इसके बाद बी का कितना दिया है पाँच कामा जीरो दिया है। यहाँ इसका विकर्ण करा, देखिए विकर्ण क्या होता है, आमने सामने के शीर्ष मिला दीजिए, यानी ए और बी को मिला दीजिए, ये होता है विकर्ण। यानी ए बी क्या है विकर्ण है, यानी ए बी के क्या करा है कि विकर्ण कितना होगा, तो पहले ए बी के दो बिंदु के बीच की दूरी वाला फार्मूला निकालिए। देखिए ए बी के बीच की दूरी, बीच की दूरी, पूरा एकदम डिटेल समझिए फ्रेंड्स, ठीक है। डिटेल में जानते रहेंगे तो सवाल लगा लेंगे आप बोर्ड के एग्जाम में। देखिए क्या फार्मूला होता है, X one minus X two का whole square plus Y one minus Y two का होल स्क्वायर, ठीक है।
देखिए अब ये है तो ये एक्स वन है, ये वाई वन है, ये एक्स टू है, ये वाई टू, ठीक है। अब यहाँ पे बस मान रख लीजिए। देखिए मान कैसे रखेंगे, देखिए एक्स वन का मान कितना है जीरो माइनस एक्स टू का कितना है पाँच, तो पाँच रख लीजिए और यहाँ पे होल स्क्वायर है तो whole square plus Y one का मान कितना है तीन है माइनस वाई टू का मान जीरो, तो स्क्वायर कर लीजिए, ठीक है। देखिए यहाँ पे, यहाँ देखिए सिर्फ पाँच बचेगा तो पाँच की स्क्वायर करेंगे तो पच्चीस हो जाएगा, प्लस यहाँ तीन में से जीरो घटाएंगे तीन होगा, तीन का स्क्वायर करेंगे तितली के नौ हो जाएगा। अब जोड़ लीजिए, ठीक है। देखिए पच्चीस में नौ जोड़िए तो नौ पाँच चौदह, दो एक तीन चौंतीस। देखिए चौंतीस का वर्गमूल निकलेगा नहीं तो यही आपको क्या हो जाएगा, कड़ी में चौंतीस आपका विकर्ण होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए पूछा क्या है, इसका विकर्ण क्या होगा, तो कड़ी में चौंतीस होगा, तो इसका सही जवाब तीसरा वाला सही होगा, ठीक है। देखिए इस प्रकार से सवाल को लगाना था। अगला सवाल देखिए, देखिए अगला सवाल आपको कैसे लगाना है, पहले सवाल को पढ़िए। देखिए आठवां नंबर का, यदि समीकरण x square plus k x minus पाँच बटा के चार बराबर जीरो का एक मूल एक बटा के दो है तो के का मान ज्ञात कीजिए, ठीक है। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, ध्यान दीजिएगा। देखिए यहाँ क्या है कि ये सवाल है, यहाँ एक मूल देने का मतलब हुआ कि ये यक्स का मान दिया, यक्स का मान कितना दिया एक बटा के दो दिया, तो के का मान ज्ञात करना है। अब यहाँ पे बस मान रख लीजिए, देखिए यक्स है ना, यक्स की जगह कितना रखेंगे एक बटा के दो और यहाँ पे स्क्वायर कर लीजिए प्लस के गुणे यक्स की जगह कितना है एक बटा के दो है तो एक बटा के दो कर लीजिए माइनस पाँच बटा के चार कर लीजिए बराबर जीरो। देखिए एक बटा के दो का स्क्वायर करेंगे यानी एक का स्क्वायर करेंगे एक होगा, दो का स्क्वायर करेंगे दो दूना के चार होगा, प्लस के का एक में गुणा करेंगे के होगा बटा के दो हो जाएगा माइनस पाँच बटा के चार बराबर जीरो। अंक को साथ में हल कर लीजिए। देखिए एक बटा के चार है और माइनस पाँच बटा के चार एक जगह कर लीजिए और प्लस के बटा के दो कर लीजिए बराबर जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए क्या करेंगे आप, यहाँ हर बराबर है तो पाँच में से एक घटाएंगे तो माइनस चार बटा कितना होगा चार होगा और प्लस के बटा के दो बराबर जीरो। देखिए चार से चार कटेगा तो माइनस एक प्लस के बटा के दो बराबर जीरो होगा। यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पे के बटा के दो होगा, एक को पक्षांतर करेंगे तो माइनस एक है तो इधर प्लस एक आ जाएगा। अब तिरिया गुणा कर लीजिए तो के बराबर कितना दो का एक में करेंगे दो हो जाएगा, तो के का मान कितना आया, के का मान आया आपका दो। तो इस प्रकार से आपको हल करना था। तो इसका आंसर देखते हैं दो। देखिए यहाँ पे प्लस में दो आया है, यहाँ पे ऑप्शन में देखेंगे तो दो दिया है माइनस दो दिया है, तो आप इसमें गलती मत कीजिएगा ना, ऑप्शन लगाते समय ध्यान से लगाइएगा। तो इसका सही जवाब क्या होगा, पहला वाला सही हो जाएगा। देखिए यहाँ पे के बराबर कितना है दो है ना, इसका दो हो जाएगा। अगला नंबर का सवाल देखिए, नौवां नंबर का क्या है आपका, ध्यान से देखिएगा। दो समरूप, दो त्रिभुज समरूप होते हैं, ठीक है। अब ऑप्शन को पढ़ने से पहले आपको बता देते हैं। देखिए जैसे एक त्रिभुज ये है और एक त्रिभुज ये है, समरूप त्रिभुज तभी होता है कि जब उसकी संगत भुजा आपस में बराबर, जैसे ये भुजा इस भुजा के बराबर होगा, ये वाला भुजा इस भुजा के बराबर होगा, ये वाला भुजा इस भुजा के बराबर होगा, तो दोनों त्रिभुज क्या होते हैं, समरूप हो जाते हैं। इसके अलावा इसमें क्या कंडीशन होता है कि ये कोण जो है इस कोण के बराबर, ये वाला कोण इस कोण के बराबर, ये वाला कोण इस कोण के बराबर हो जाता है, तो इसे समरूप त्रिभुज कहते हैं। यानी कि दो त्रिभुज तभी समरूप होते हैं जब उसकी संगत भुजाएं आपस में बराबर हो और दूसरा उनका कोण भी आपस में बराबर हो। तो देखिए यहाँ पे यदि इनके संगत कोण बराबर हो तो संगत कोण बराबर हो तो ये ऑप्शन सही होगा। इसके इनकी संगत भुजा एक ही अनुपात में हो, यानी कि इसका अनुपात जब हम निकालेंगे तो बराबर में आना चाहिए ना, ये क्या होगा, ये भी ऑप्शन सही होगा। तो यहाँ पर उपयुक्त दोनों है, तो इसका सही जवाब क्या लगाएंगे, ये वाला ऑप्शन लगाइएगा ना, ये वाला ऑप्शन लगाइए कि दो सम दो त्रिभुज समरूप होते हैं तो कौन सा ऑप्शन लगाना, उपयुक्त दोनों सही होगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर दसवां नंबर का ध्यान दीजिएगा। देखिए दसवां नंबर का सवाल कैसे लगाना है, एकदम सिंपल है। यदि एक समकोण त्रिभुज ए बी सी में कोण सी जो दिया नब्बे अंश है और ए सी का मान तीन सेंटीमीटर और बी सी का मान चार सेंटीमीटर है तो बिंदु सी से जाने वाली माध्यिका की माप ज्ञात कीजिए। देखिए ये सवाल अभी नहीं पढ़े होंगे अभी तक। देखिए इस सवाल को कैसे लगाएंगे, पहले एक समकोण त्रिभुज बना लीजिए। कैसे बनाएंगे, इस प्रकार से बना लीजिए यह समकोण। अब नाम दे दीजिए। देखिए सी समकोण है तो सी यहाँ पे ले लीजिए, इसके अलावा ए यहाँ पे कर लीजिए, बी यहाँ पे कर लीजिए। देखिए ये कितने अंश का है, नब्बे अंश का है ना, तो नब्बे अंश हो गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ए सी का मान दिया है तीन और बी सी का मान कितना दिया है, बी सी का दिया है चार, ठीक है। अब यहाँ से क्या करेंगे, पहले ए बी ज्ञात कीजिए, पहले विकर्ण ज्ञात कीजिए। तो देखिए आपका पाइथागोरस प्रमेय से फार्मूला होता है ए बी का स्क्वायर, मतलब कर्ण का स्क्वायर बराबर मतलब आधार का स्क्वायर यानी ए सी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पे बस मान रख लीजिए। देखिए ए सी कितना है तीन, तो तीन का स्क्वायर कीजिए, बी सी कितना है चार, तो चार का स्क्वायर कर लीजिए। देखिए तीन का स्क्वायर नौ हो जाएगा, चार का स्क्वायर चार चौका सोलह हो जाएगा। जब ये आपस में जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, पच्चीस होगा। कितना होगा, पच्चीस। यानी कि ए बी का स्क्वायर का मान आया, देखिए ए बी का स्क्वायर का मान आया इतना, यानी ए बी स्क्वायर। यहाँ से स्क्वायर हटाने के लिए क्या करेंगे, दोनों पक्षों को कड़ी लेंगे, दोनों पक्षों को कड़ी ले लीजिए, यानी ए बी कितना हो जाएगा, पच्चीस को वर्गमूल पाँच होता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आपका ये ए बी आया पाँच, आपको ए बी तो ज्ञात नहीं करना है, बिंदु सी से जाने वाली माध्यिका, तो बिंदु सी है इससे जाने वाली माध्यिका ये देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, माध्यिका खींच लीजिए, इसका नाम डी दे दीजिए। इस माना डी सी के माध्यिका ज्ञात करना है कि डी सी कितना होगा, आपको क्या करना है कि डी सी ज्ञात करना है, ठीक है। देखिए ये जो डीसी होता है इस पे जो होता है इस भुजा और इस भुजा के क्या होता है आपस में बराबर होता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ डीसी जो है इसको दो बराबर भाग में बांटेगा, तो देखिए यहाँ से एडी का मान और डीबी का मान और डीसी का मान आपस में बराबर होता है। देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा क्या होता है, यहाँ पे आपको होता है एडी बराबर डीबी बराबर डीसी होता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या होगा कि ये दो बराबर भाग में बांट रहा है तो इसका आधा होगा ना, यार पाँच बटा के दो कर लीजिए, कितना होगा दो दशमलव पाँच, ठीक है। कितना होगा दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर होगा। समझ में आ गया ना। इसका ऑप्शन देखते हैं, दो दशमलव पाँच दिया है कि नहीं, देखिए ये दिया है, कौन सा सही होगा, पहला वाला आपका इसका सही हो जाएगा। तो इस प्रकार से इस सवाल को लगाना था, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं।
देखिए आपके सामने ग्यारह नंबर का सवाल है, ठीक है, क्या है, sine theta minus cos theta बराबर एक है तो साइन पे फोर थीटा प्लस कास पे फोर थीटा का मान ज्ञात करना है, ठीक है। तो sine theta minus cos theta बराबर एक, देखिए यहाँ पे एक नहीं होना चाहिए, जीरो लेके हल कीजिए ना, जीरो होना चाहिए तब जाके इसका आंसर सही आएगा। देखिए यहाँ पे sine theta minus cos theta बराबर क्या करेंगे, जीरो लेके हल करेंगे, ठीक है, इसलिए कोई मिस्टेक है, वो जीरो रहेगा तभी इसका आंसर आ पाएगा। देखिए यहाँ क्या करेंगे, साइन थीटा और कास थीटा को इधर पक्षांतर करते माइनस इधर आके क्या हो जाएगा, कास थीटा प्लस में हो जाएगा। अब इसको पक्षांतर कीजिए, देखिए साइन थीटा इसको पक्षांतर बटा में क्या हो जाएगा, कास थीटा बराबर यहाँ कुछ नहीं बचेगा तो ए, साइन थीटा बटा कास थीटा क्या लिख सकते हैं, टेन थीटा, और टेन थीटा बराबर एक। अब देखिए यहाँ पे क्या हो सकता है कि टेन किस रूप में किसका मान एक होता है, टेन के रूप में, तो टेन पैंतालीस अंश का मान होता है, कितना का, पैंतालीस अंश का। देखो टेन से टेन हट जाएगा, थीटा का मान कितना आ गया, पैंतालीस अंश, कितना आया, पैंतालीस अंश आया, थीटा का मान आया आपका पैंतालीस अंश। अब देखिए यहाँ पे ज्ञात करना है, देखिए ध्यान दीजिएगा, साइन पे फोर थीटा प्लस कास पे फोर थीटा, अब थीटा का मान पैंतालीस रख लीजिए, साइन पे फोर थीटा का मान कितना है, पैंतालीस अंश रखिए, पैंतालीस अंश, कास पे फोर थीटा का मान पैंतालीस हो तो पैंतालीस कर लीजिए, ठीक है। साइन पैंतालीस अंश का मान क्या होता है, ठीक है, साइन पैंतालीस अंश का मान एक बटा करड़ी दो का स्क्वायर होता है, ठीक है। इसीलिए कास पैंतालीस अंश का मान क्या होता है, एक बटा करड़ी दो का इस चार घात है ना, तो चार घात रहना चाहिए ना, देखिए चार घात, देखिए एक पे चार घात का मान कितना होता है, एक होता है, और करड़ी दो पे चार घात का मान कितना होगा, देखिए यहाँ पे आपको थोड़ा सा डिटेल में बता देते हैं, करड़ी दो पे चार घात का मान कितना होगा, देखिए करड़ी दो गुणे करड़ी दो गुणे करड़ी दो गुणे करड़ी दो, ठीक है, इस तरह करेंगे चार बार गुणा, देखिए कड़ी दो कड़ी दो का गुणा करते हैं तो दो आता है, इसी तरह कड़ी दो कड़ी दो का करेंगे तो दो आएगा, तो दो दूना के चार, यानी कितना हो जाएगा एक बटा के चार। इसी तरह इसका करेंगे तो एक बटा के चार होगा। अब हर बराबर एक एक कितना हो जाएगा, दो बटा के चार, देखिए दो एक दो दूना के चार कितना हो जाएगा, एक बटा के दो होगा, कितना होगा आंसर, एक बटा के दो। जैसे बताएं इस तरह हल कर लीजिएगा, तो यहाँ पे होगा एक बटा के दो, तो इसका सही जवाब कौन सा होगा, तीसरा वाला सही हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे सवाल देखिए बारह नंबर का क्या है कि sine two A two sine A तब सत्य होता है जबकि ए का मान होगा। देखिए इसका दो तरीका, आप ऐसा कीजिए कि यहाँ पे ए का मान, जैसे ये ए का मान ए का मान जीरो अंश रख के देख लीजिए दोनों पक्ष कब बराबर हो रहा है, या ए का मान तीस अंश रख के देखिए कब बराबर हो रहा है, पैंतालीस अंश या साठ अंश। या इसके अलावा देखिए एक फार्मूला होता है, इसको डायरेक्ट आप चाहे तो याद रखें, साइन टू ए बराबर टू साइन ए, ठीक है। देखिए यहाँ पे साइन टू ए का फार्मूला होता है, ये याद रखिएगा, two sine A into cos A, ठीक है, बराबर टू साइन ए, ठीक है। देखिए दो से दो आपको कट जाएगा, ठीक है, साइन से साइन कट जाएगा, तो यहाँ कास ए बराबर कितना, कास ए है ना, तो कास ए बराबर कितना होगा, यहाँ कुछ नहीं बचेगा तो एक बचेगा, ठीक है।
देखिए कास ए बराबर एक, अब बताइए कास ए का मान किसके रूप में होता है, तो कास जीरो अंश का मान क्या होता है, कास जीरो अंश का मान एक, तो ए का मान कितना आया जीरो अंश, ठीक है, कितना आएगा जीरो अंश, तो ए का मान कितना हुआ जीरो अंश, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। या इसके अलावा जो दूसरा तरीका आपको बता रहे थे वो अभी आपको साथ में बता देते हैं, ठीक है। देखिए क्या है कि साइन टू ए बराबर, देखिए यहाँ पे नहीं हो पाएगा ना, देखिए यहाँ पे बता देते हैं ना, ठीक है। देखिए आप यहाँ पे देख लीजिए इस सवाल को, देखिए यहाँ पे क्या है कि साइन टू ए बराबर टू साइन ए, ठीक है। देखिए अब जीरो अंश है, जीरो अंश पर रख के देखिए दूसरा तरीका क्या बता रहे थे, टू दो गुणे ए का मान कितना है, जीरो अंश रख के हल करके देख लीजिए, दो साइन ए का मान जीरो अंश, देखिए साइन दो का जीरो गुणा करेंगे जीरो अंश होगा, यहाँ पर टू साइन जीरो अंश। अब बताइए साइन जीरो अंश का मान कितना होता है, जीरो होता है, दो गुणे साइन जीरो अंश का मान जीरो, जीरो बराबर दो का शून्य में करेंगे शून्य हो जाएगा। तो देखिए ये दोनों मान क्या हो रहा है, जीरो अंश में बराबर हो रहा है ना, यहाँ पे ए का मान कितना होगा जीरो। अब किसी तीस अंश का मान इस तरह रख के हल करेंगे, पैंतालीस अंश या साठ अंश का मान, तब आपका जीरो नहीं होगा, ठीक है, समझ में आ गया होगा। अब देखिए आपका अगला नंबर का सवाल है तेरह नंबर का, देखते हैं आप, ठीक है, ध्यान दीजिएगा क्या है सवाल। देखिए यदि फोर टेन थीटा बराबर तीन है तो four sine theta minus cos theta upon four sine theta plus cos theta बराबर है, यहाँ पे इसका आंसर बताना है। देखिए कैसे इसको हल करेंगे, ठीक है। देखिए सवाल ये आपके सामने है, यहाँ पे पहले टेन थीटा ज्ञात करते हैं, टेन थीटा बराबर कितना आ जाएगा तीन है ना, ये चार को पक्षांतर करके बटा में चार आ जाएगा, यानी टेन थीटा बराबर तीन बटा के चार हुआ, ठीक है। अब यहाँ से देखिए four sine theta minus cos theta upon four sine theta plus cos theta, यहाँ से क्या करते हैं कास थीटा हम कॉमन लेते हैं, अंश से भी कॉमन लेंगे और हर से भी कास थीटा कॉमन लेंगे, तो ध्यान दीजिएगा यहाँ से कास थीटा कॉमन लिए, यहाँ कितना बचेगा ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे फोर बचेगा, यहाँ साइन थीटा और इसके बटा में क्या हो जाएगा कास थीटा हो जाएगा, इसलिए जब कास थीटा कॉमन लेंगे तो इसके बटा में आ जाएगा माइनस कास थीटा जब बाहर निकलेगा तो यहाँ एक बचेगा। अब ध्यान दीजिए जैसे इसका गुणा करके देखेंगे तो इतना ही होगा, गुणा करके देख लीजिए, कास का अंदर गुणा करेंगे तो कास से कास कट जाएगा तो फोर साइन थीटा हो जाएगा, और कास का एक में करेंगे तो कास थीटा पहले जितना आ गया ना। देखिए अब अगला देखिए यहाँ से भी कास थीटा कॉमन लेंगे तो कास थीटा यहाँ पे देखिए क्या है फोर है, यहाँ साइन थीटा है, यहाँ पे कास बटा में क्या हो जाएगा कास्ट, जब कॉमन लेंगे तो यहाँ पे बटा में कास्ट हो जाएगा प्लस एक हो जाएगा। देखिए कास से कास आपका कट जाएगा, फोर साइन थीटा बटा कास थीटा क्या लिख सकते हैं टेन थीटा और माइनस एक अपान फोर साइन थीटा बटा कास थीटा को टेन थीटा प्लस एक, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे मान रख लेंगे खाली, देखिए चार गुणे टेन थीटा का मान कितना है तीन बटा के चार है, तीन बटा के चार कीजिए माइनस एक अपान फोर गुणे टेन थीटा का मान कितना है तीन बटा के चार है, तीन बटा के चार रख लीजिए, ठीक है, और प्लस एक कर लीजिए। देखिए चार से चार कटेगा तो कितना बचेगा तीन माइनस एक बचेगा, यहाँ चार से चार कटेगा तो तीन प्लस एक हो जाएगा, ठीक है। देखिए तीन में से एक घटाएंगे दो, तीन एक कितना हो जाएगा चार, देखिए दो एक दो, दो दूना के चार, कितना हुआ एक बटा के दो, इसका आंसर कितना आया एक बटा के दो आया। अब चलिए ऑप्शन में देखते हैं एक बटा दो दिया है कि नहीं, तो देखिए तीसरा वाला क्या हो जाएगा इसका सही जवाब होगा। तो इस प्रकार से इस सवाल को लगाना था आपको, ठीक है। अगला नंबर का सवाल देखिए यहाँ पे क्या है, चौदह नंबर का, ठीक है। देखिए यहाँ पे दिया है कि sec A plus tan A one minus sine A का मान होगा, यहाँ मान बताना। देखिए इस सवाल को कैसे लगाएंगे आप ध्यान दीजिएगा। देखिए sec A plus tan A, अगले क्वेश्चन वन माइनस साइन ए, तो सेक ए को हम क्या लिख सकते हैं, वन अपान कास ए लिख सकते हैं, ठीक है, प्लस इसी प्रकार टेन ए को क्या लिख सकते हैं, sine A upon cos A लिख सकते हैं। यहाँ अगला क्वेश्चन में देखिए वन माइनस साइन ए, तो साइन ए रहने दीजिए। देखिए यहाँ पे हर बराबर है तो क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पे ए है ना तो ए रहने दीजिए, क्या हो जाएगा वन प्लस साइन ए रहने दीजिए और अपान कास ए एक बार लिख लीजिए, कास ए, कोष्टक बंद हो गया। अगले क्वेश्चन वन माइनस साइन ए, ठीक। देखिए वन प्लस साइन ए का गुणा करेंगे, देखिए कैसे गुणा करेंगे ध्यान दीजिएगा। वन प्लस साइन ए तो गुणा करना है किसमें, वन माइनस साइन ए में, वन माइनस साइन ए में अपान, इसी तरह ये क्या हो जाएगा यहाँ पे कास ए रहेगा, ठीक है। अब देखिए ये क्या है कि आपका फार्मूला वन प्लस यानी ए प्लस बी, एक क्वेश्चन ए माइनस बी, तो इसको क्या लिख सकते हैं, देखिए एक क्वेश्चन ए प्लस बी हो और अगले क्वेश्चन ए माइनस बी हो, तो इसे आप फार्मूला लिखते हैं ना A square minus B square, ये फार्मूला होता है। तो इसी प्रकार ये क्या है आपका, ये फार्मूला होगा, ठीक है, इसे ध्यान दीजिएगा। तो A plus B A minus B है, यानी एक का स्क्वायर एक होगा माइनस बी स्क्वायर मतलब साइन स्क्वायर क्या हो जाएगा ए अपान कास ए। अब आप सभी को पता है कि one minus sine square A को क्या लिख सकते हैं, डायरेक्ट कास स्क्वायर लिख सकते हैं अपान कास ए, ठीक है। यहाँ से ए को कास ए को कास बचेगा तो सिर्फ एक कास बचेगा तो कास ए हो जाएगा, क्या हो जाएगा कास ए, यानी कि आपका ये क्या हो जाएगा sec A plus tan A, अगले question one minus sine A का मान जो होता है क्या आएगा कास ए आएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे हल भी किए हैं, यहाँ पे कास ए देखिए कहाँ पे दिया है, तो ये वाला आप, आपका ऑप्शन क्या होगा सही हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है, पंद्रह नंबर का, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे कि यदि त्रिज्या सात सेंटीमीटर वाले एक वृत्त के एक त्रिज्यखंड का कोण दिया, या कोण का मतलब थीटा का मान दिया कितना साठ अंश, तो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल होगा। ये आपके सामने इसका क्या दिया है, ऑप्शन दिया है, ठीक है। अब देखिए इस सवाल को लगाएंगे कैसे, तो देखिए आपका त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल का फार्मूला डायरेक्ट क्या होता है, ध्यान दीजिएगा। त्रिज्यखंड के क्षेत्रफल का फार्मूला होता है कि थीटा बटा के तीन सौ साठ गुणे पाई आर स्क्वायर होता है, ये फार्मूला होता है थीटा बटा के तीन सौ साठ गुणे पाई आर स्क्वायर.
तो अब यहाँ पे ध्यान दीजिए कि यहाँ पे आपको क्या करना है, इसका मान नहीं रखना है ना, ये सात सेंटीमीटर त्रिज्या का मान या कोण का मान नहीं रखना है, सिर्फ फार्मूला बताना है, इसलिए कि इसको हल नहीं करना है। तो देखिए इसका जब करेंगे तो क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर थीटा अपन तीन सौ साठ होगा। ये डायरेक्ट फार्मूला आपका है ना, ये फार्मूला याद रखिए। यहाँ देखिए pi square pi r square theta बटा के तीन सौ साठ, तो यही इसका क्या हो जाएगा, सही जवाब होगा। तो त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल क्या होगा, ये पहला वाला सही होगा, ठीक है। यहाँ मान रख के हल नहीं करना था, बस सिर्फ फार्मूला बताना था। अगला नंबर सोलह नंबर का सवाल ध्यान दीजिए, क्या है सोलह नंबर का, कि एक सुराही निम्नलिखित का संयोजन है, एक गोला और एक बेलन होगा, या एक अर्धगोला और एक बेलन होगा, दो अर्धगोले होंगे, या एक बेलन और एक शंकु होगा, ठीक है, ये बताना है। देखिए आप एक सुराही देखेंगे तो सुराही कैसा होता है, देखिए इस प्रकार से होता है सुराही ना, ये ऐसे होता है और ये आपका ऐसे होता है, ठीक है, ये आपका क्या होता है, सुराही होता है। देखिए ये क्या है आपका ऊपर का भाग जो बेलन है और नीचे का भाग क्या है, गोला, ये गोले के आकार का है और नीचे के ऊपर वाला भाग जो होता है क्या होता है, बेलन के आकार का होता है। इसका मतलब क्या हुआ कि ये गोला और बेलन से मिलकर बना होता है। तो इसका सही जवाब पहला वाला क्या हो जाएगा, सही, एक गोला होगा और एक बेलन होगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए किस प्रकार के सवाल सब आपके यूपी बोर्ड के द्वारा जारी किया गया है, सब सवाल को एकदम डिटेल से देखिए, ठीक है। देखिए अगला नंबर का सवाल सत्रह नंबर का देखिए, ध्यान दीजिए यहाँ पे क्या है, एक से दस तक की धनात्मक विषम संख्याओं का माध्य, ठीक है, एक से दस तक के विषम संख्याओं का माध्य ना, तो यहाँ पे देखिए पहले एक से दस तक विषम संख्या लिखिए। देखिए एक से दस तक एक होगा, फिर इसके बाद तीन, फिर इसके बाद पाँच, सात होगा, नौ होगा, ठीक है, एक से दस तक हो गया। देखिए समांतर जो माध्य होता है ना, तो माध्य का मतलब होता है कि इन सभी पदों का योग बटेगा पदों की संख्या, ये फार्मूला होता है। यानी देखिए माध्य बराबर फार्मूला क्या होता है, माध्य बराबर होता है कि सभी पदों का योग, सभी पदों का योग अपान पदों की संख्या, क्या होता है, पदों की संख्या, ठीक है, संख्या। देखिए सभी पदों का योग मतलब एक प्लस तीन प्लस पाँच प्लस सात प्लस नौ अपान पद कितने गिन लीजिए, एक दो तीन चार पाँच, टोटल पाँच हुए ना, तो पाँच। अब इसको जोड़िए, देखिए एक में तीन जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, चार और पाँच नौ, नौ और ये सात कितना हो जाएगा, नौ और सात सोलह, सोलह और नौ पच्चीस, कितना होगा पच्चीस, और पच्चीस बटा के पाँच, तो पचास पच्चीस कितना हुआ, पाँच हुआ ना। तो माध्य कितना आया आपका, पाँच। अब ऑप्शन में देखिए पाँच दिया है कि नहीं दिया है, तो ऑप्शन में जब ध्यान से देखेंगे तो चौथा नंबर का आपका क्या हो जाएगा, सही होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे अगला नंबर का सवाल, आंकड़ा तेरह पंद्रह सोलह सत्रह उन्नीस और बीस की माध्यिका होगी। यहाँ पे देखिए ध्यान दीजिएगा माध्यिका पूछा है, तो पहले देखिए इस प्रकार के सवाल जब भी आपसे पूछे तो पहले इसे आरोही या अवरोही क्रम में लिखते हैं, ठीक है।
चलिए आरोही क्रम में लिखते हैं। देखिए सबसे छोटा कौन सा, देखिए ये लिखा है क्या, देखिए तेरह के बाद पंद्रह, पंद्रह के बाद सोलह, सोलह के बाद सत्रह, सत्रह अट्ठारह उन्नीस बीस। देखिए ये आपका एक क्रम में लिखा है, यानी आरोही क्रम में लिखा है। अब इसमें देखिए क्या करते हैं, पहले इसमें पद गिनिए। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, जब छः पद होगा ना तो इसमें से क्या करते हैं, स्टार्टिंग के दो पद और ये लास्ट का दो पद छोड़ देंगे, और जो बीच का पद होगा ना इसका योग करके दो का भाग दे देंगे ना। क्या करेंगे, यहाँ पे सोलह प्लस सत्रह करके इसका दो का भाग देंगे। ये माध्यिका निकालने का तरीका होता है। जोड़िए सात छः कितना हो गया तेरह, ठीक है, और एक एक दो एक तीन, यानी कि तैंतीस बटा के दो। तो देखिए इस तैंतीस बटा के दो के रूप में ही दिया है इसका आंसर, तो इसका सही जवाब तीसरा होगा। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा माध्यिका पूछा है, यहाँ पे माध्य, माध्य निकालने का दूसरा तरीका होता है और माध्यिका निकालने का दूसरा तरीका होता है। समझ में आ गया ना? इस प्रकार से सिंपल तरीका से आप निकाल सकते हैं। अगला सवाल देखिए उन्नीस नंबर का, यदि कुछ प्रेक्षणों का माध्य सत्ताईस तथा बहुलक कितना दिया पैंतालीस है, तब माध्यिका होगी। यहाँ पे माध्यिका पूछा है, देखिए ध्यान दीजिएगा इसका एक फार्मूला होता है, ये दो हज़ार तेईस के पेपर में बहुत सवाल ये पूछा गया था ना। देखिए ये फार्मूला क्या होता है, बहुलक बराबर, बहुलक बराबर तीन गुणे माध्यिका, माध्यिका या माध्यक, ठीक है, माध्यिका या माध्यक माइनस दो गुणे माध्य, क्या होता है दो गुणे माध्य। अब यहाँ पे देखिए बहुलक दिया है पैंतालीस और माध्यिका पूछ रहा है ना, तो तीन गुणे माध्यिका लिखिए इसी तरह, माध्यिका माइनस दो गुणे माध्य, माध्य कितना दिया है सत्ताईस दिया है, सत्ताईस कर लीजिए। देखिए पैंतालीस तीन गुणे माध्यिका, माध्यिका माइनस गुणा कर दो सात चौदह, दो दो चार पाँच, चौवन हुआ। अब इस चौवन को पक्षांतर कर लीजिएगा, देखो पैंतालीस ये इधर आ गया प्लस कितना हो जाएगा चौवन होगा, तीन गुणे माध्यिका, ठीक है, माध्यिका। अब जोड़ लिए पाँच चार नौ, पाँच चार नौ, देखिए गुणा में है तो इसको तीन को पक्षांतर करेंगे बटा में तीन आ जाएगा, यहाँ माध्यिका हो जाएगा, ठीक है, माध्यिका तीन के तीन, तितली के नौ, तितली के नौ, कितना आया तैंतीस, तो माध्यिका आपका कितना आ गया तैंतीस आया, ठीक है। देखिए आपको ये डायरेक्ट फार्मूला आपके दो हज़ार तेईस के पेपर में डायरेक्ट ये फार्मूला दिया था और इस पर कई सवाल आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछा गया था, तो इस फार्मूला को आप जरूर याद रखिएगा, ठीक है। दो हज़ार चौबीस के पेपर में भी ये सवाल आएगा। यहाँ पे देखिए तैंतीस दिया है ऑप्शन में कहीं, देखिए ये सेकेंड वाला आपको क्या हो जाएगा सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए बीसवां नंबर का, यहाँ बीसवां नंबर का ध्यान दीजिए क्या है कि जब एक पासे को फेंका जाता है तो तीन से छोटी एक विषम संख्या आने की प्रायिकता, ठीक है। देखिए जब आप पासा फेंकते हैं तो उसमें एक आता, एक संख्या आ सकता है, दो आ सकता है, तीन आ सकता है, चार आ सकता है, पाँच या छः। तो टोटल संभावना कितने है, तो कुल संभावना आपके पास आ गया, कुल संभावना, संभावना पासा फेंकें कुल संभावना कितना है, छः है, टोटल कितने संभावना बन रहे हैं, तो यहाँ पे देखिए छः है तो छः, टोटल छः संभावना बन रहा है। अब देखिए कह रहा है तीन से छोटी विषम संख्या, तीन से छोटी, देखिए तीन से छोटी विषम संख्या सिर्फ एक आ रहा है ना, तो तीन से छोटी कितनी संभावना आ रहा है, तो केवल एक संभावना, केवल एक संभावना ना, कितनी संभावना आ रहा है, एक। तो देखिए यहाँ प्रायिकता जो होता है, प्रायिकता जो होता है, प्रायिकता का मतलब क्या होता है कि सम, जो संभावना घटित होती है, तो एक संभावना घटित हो रही है, तो एक घटित संभावना अपान कुल संभावना, कुल संभावना कितना है, छः है ना, तो ये कितना हो जाएगा, एक बटा के छः। इसका आंसर क्या होगा, एक बटा के छः होगा, तो इसका सही जवाब पहला वाला हो जाएगा, ठीक है। यानी कि टोटल कितनी संभावना आपके पास, उसमें से कौन सी घटना घट रही है, तो घटना एक ही घट रही है, खाली एक ही विषम संख्या है, तो एक ऊपर रहेगा, और जो कुल संभावना कितना अच्छा है तो छः हर में हो जाएगा। कितना होगा इसका सही जवाब, ये पहला वाला सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, खंड ब, ठीक है। अब खंड ब के जितने भी सवाल बता रहे हैं आप इन सवालों को आप एक जगह लिख के इसको हल कर लीजिएगा ना। देखिए क्या है कि सभी खंड कीजिए, स्पष्ट कीजिए कि तीन गुणे पाँच गुणे सात प्लस सात एक भाज्य संख्या क्यों है। अब देखिए भाज्य संख्या क्यों है तो इसको समझिए, ध्यान से समझिए। देखिए यहाँ पे तीन गुणे पाँच गुणे सात प्लस सात, तो देखिए इन दोनों में देखिए ये पूरा एक पद हुआ, ये अलग पद हुआ। इन दोनों में देखिए सात कॉमन हो जा रहा है, तो इसको लिखेंगे तीन गुणे पाँच और प्लस एक लिखेंगे। तो देखिए ये क्या हो गया कि जब सात कॉमन हो जाता है ना, तो इसका मतलब हो गया कि ये सात से संख्या पूरी कट जाएगी। जब ये पूरी संख्या सात से कट जाएगी तो क्या हो जाएगा, ये भाज्य हो जाएगा। क्या हो जाएगा, यहाँ लिख सकते हैं कि ये संख्या, ये संख्या सात से विभाज्य है, विभाज्य है, ठीक है, विभाज्य है, इसलिए, इसलिए यह एक भाज्य संख्या क्या है, भाज्य संख्या है। इस तरह यदि बोर्ड के एग्जाम करते हैं तो इस पर टोटल कितने नंबर मिलेंगे आपके, दो नंबर मिलेंगे। समझ में आ गया ना। इस प्रकार से इस सवाल को आपको हल करना था, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ख वाला, यदि काट थीटा बराबर सात बटा के आठ तो one plus sine theta one minus sine theta upon one plus cos theta, अगले को वन माइनस कास थीटा का मान निकालिए। देखिए इस प्रकार के सवाल को कैसे लगाएंगे आप। देखिए यहाँ काट थीटा का मान आपका दिया है, काट थीटा बराबर सात बटा के आठ दिया है ना। अब देखिए ये आपका सवाल है, देखिए सवाल को पहले लिख लेते हैं एक बार। क्या है कि वन प्लस साइन थीटा अगले कोष्टक में one minus sine theta upon one plus cos theta, ठीक है, अगले कोष्टक में वन माइनस कास थीटा, ठीक है। अब देखिए एक फार्मूला होता है कि एक कोष्टक में ए प्लस बी रहे और अगले कोष्टक में ए माइनस बी रहे, तो इसको क्या लिख सकते हैं फार्मूला में, A square minus B square, जो कि अभी बताएं आपको सवाल हल करते समय। तो यहाँ देखिए one plus sine theta one minus sine theta है ना, इसको क्या ऐसा लिख सकते हैं, यानी A square minus B square, इसको देखिए लिखेंगे, एक का स्क्वायर करेंगे तो एक होगा माइनस साइन स्क्वायर थीटा अपान नीचे भी A plus B A minus B के रूप में है ना, तो इसका क्या फार्मूला बनेगा, A square minus B square, या एक का स्क्वायर करेंगे एक माइनस कास का करेंगे तो कास स्क्वायर थीटा हो जाएगा। देखिए अब एक फार्मूला आपको याद होना चाहिए, one minus sine square theta क्या लिख सकते हैं, cos square theta upon one minus cos square क्या लिख सकते हैं, साइन स्क्वायर थीटा। ठीक है, यहाँ पे ध्यान दीजिए, कास बटा के साइन यानी कास थीटा अपान, देखिए इस पे भी स्क्वायर इस पे भी स्क्वायर है तो इसे लिख सकते हैं साइन स्क्वायर साइन थीटा लिखिए, साइन थीटा अपान का होल स्क्वायर कर लीजिए। देखिए इस पे भी स्क्वायर इस पे भी स्क्वायर तो दोनों को होल स्क्वायर कर लीजिए बराबर। कास थीटा बटा के साइन थीटा क्या लिख सकते हैं, आप सभी को फार्मूला पता होगा, काट थीटा स्क्वायर है तो स्क्वायर कर लीजिए। यहाँ पे ध्यान दीजिए काट थीटा का मान कितना दिया, सात बटा के आठ, तो सात बटा के आठ का होल स्क्वायर। ठीक है, देखिए सात के स्क्वायर करेंगे सात सते उनचास और आठ का स्क्वायर करेंगे अट्ठा चौंसठ, तो कितना इसका आंसर आया, ठीक है, तो इतना आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो जैसे आपको बताएं इसी प्रकार से इस सवाल को लगाना है आपको ना। अब यहाँ पे देखिए अगला सवाल क्या है कि दो घनों जिनमें से प्रत्येक का आयतन चौंसठ सेंटीमीटर क्यूब है के संलग्न फलकों को मिलाकर एक ठोस बनाया जाता है, इससे प्राप्त घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो ये प्रश्न देखिए कितने नंबर का है, दो नंबर का। तो आप जितने भी प्रश्न बना रहे हैं, देखिए फ्रेंड्स अब वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा तो आपको सभी प्रश्न दिखा दे रहे हैं, आप इन प्रश्नों को हल कर लीजिएगा। और आपको इस प्रश्न जितने भी प्रश्न आपको बताने वाले हैं इसका डिटेल में वीडियो चाहिए तो आप कमेंट में लिख दीजिएगा, इसका डिटेल वीडियो आपको बना के प्रोवाइड कर देंगे। ठीक है, चलिए सभी प्रश्न देख लीजिए कि यूपी बोर्ड के द्वारा कैसे प्रश्न आपको वायरल किया गया है आप सभी के लिए। इन सभी प्रश्नों का आप जरूर हल कर लीजिएगा। देखिए क्या है वाला, निम्न आंकड़ों का माध्य ज्ञात करना है, टोटल दो नंबर का रहेगा। अगला सवाल देख लीजिए, इन प्रश्नों को जरूर देखिए। बिंदु माइनस चार कामा छः, बिंदु माइनस छः कामा दस और तीन कामा माइनस आठ को जोड़ने वाले रेखाखंड को किस अनुपात में विभाजित करता है, टोटल दो नंबर का रहेगा। यक्स और वाई में से एक ऐसा संबंध ज्ञात कीजिए कि बिंदु यक्स कामा वाई बिंदु तीन कामा छः और माइनस तीन कामा चार के समदूरस्थ है, दो नंबर का पूछेगा। यहाँ पर अगला सवाल देखिए क्या है कि निम्नलिखित में से किन्हीं पांच खंडों को हल कीजिए। यहाँ पे आपको टोटल छः खंड प्रश्न दिए रहेंगे, इन छहों में से क्या करना है कि आपको केवल पाँच हल करना है। ठीक है, और देखिए प्रत्येक कितने कितने नंबर के रहेंगे, टोटल चार चार नंबर के रहेंगे। सवाल देखिए क वाला क्या है कि द्विघात बहुपद छः एक्स स्क्वायर माइनस तीन माइनस सात एक्स के शून्य ज्ञात कीजिए और शून्यकों तथा गुणांकों के बीच के संबंध को सत्यता की जांच कीजिए। अगला सवाल, दो संख्याओं के वर्गों का अंतर 180 है, छोटी संख्या का वर्ग बड़ी संख्या का आठ गुना है, तो दोनों संख्या ज्ञात कीजिए। चार नंबर के ये भी प्रश्न है। अगला सवाल देख लीजिए, सिद्ध कीजिए कि किसी वृत्त के किसी व्यास के सिरों पर खींची गई स्पर्श रेखाएं समांतर होती है। यह प्रश्न आपको कराए हैं, इस प्रश्न को आप प्रैक्टिस जरूर कर लीजिएगा। ठीक है, देखिए अगला है कि सिद्ध कीजिए कि किसी बाह्य बिंदु से किसी वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाओं के बीच का कोण स्पर्श बिंदु को मिलाने वाले रेखाखंड द्वारा केंद्र पर आंतरिक कोण का क्या होता है, संपूरक होता है। चार नंबर का। जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इन प्रश्नों को एक जगह लिख के ये प्रश्न आप जरूर हल कर लीजिएगा। आपको हंड्रेड परसेंटेज की गारंटी देते हैं कि जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इन्हीं प्रश्नों में से आपके बोर्ड के एग्जाम में सवाल आते हैं, ठीक है। देखिए अगला सवाल है कि एक थैले में तीन लाल और पांच काली गेंद है, इस थैले में से एक गेंद यादृच्छिकता निकाली जाती है, इसकी प्रायिकता क्या है? गेंद पहला लाल हो और दूसरा लाल नहीं हो, ठीक है। देखिए आपकी जो प्रायिकता होती है ना, इससे बहुत ज़्यादा सिंपल सवाल आपके बोर्ड के एग्जाम मिलेगा। देखिए ये चार नंबर का है ना, देखिए इसका आपको आंसर बता देते हैं। लाल हो तो लाल देखिए कितनी गेंद है, लाल तीन है ना, तो अंश में क्या रहेगा तीन, और टोटल गेंद कितना है तीन और पाँच आठ, तीन बटा के आठ। तो लाल होने की प्रायिकता कितना हो जाएगा तीन बटा के आठ। लाल ना होने की प्रायिकता, तो देखिए तीन गेंद तो लाल है, तो आपका लाल कितने गेंद नहीं, यानी पाँच गो काली गेंद, यानी पाँच गो आपका काला रहेगा। इसका क्या आंसर आ जाएगा पाँच बटा के पाँच तीन आठ हो जाएगा, कितना होगा पाँच बटा के आठ। इसको आप डिटेल से लगा लीजिएगा, आपको सिर्फ इसका आंसर आपको बता दिए हैं, ठीक है। अगला देखिए सवाल क्या है आपका च वाला, नीचे दिए हुए बंटन का माध्यक अट्ठाईस दशमलव पाँच है, यदि बारंबारताओं का योग साठ हो तो यक्स और वाई का मान ज्ञात कीजिए। ये दिया है वर्गांतराल, इसके अनुसार आपको लगाना है। ये चार नंबर का सवाल है, ठीक है। अब अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए इन सवालों का आप जरूर तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए आपका छः नंबर का सवाल स्टार्ट होता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए छः नंबर का, देखिए तीसरा नंबर के क्या है कि दो अंकों की एक संख्या एवं उसके अंकों को उलटने पर बनी संख्या का योग छाछठ है। यदि संख्या के अंकों का अंतर दो हो तो संख्या ज्ञात कीजिए, ऐसी संख्या कितनी है। यह सवाल आपको हल करा चुके हैं, ठीक है। आप जाके प्लेलिस्ट से इस सवाल को देख सकते हैं। अब देखिए अथवा में दिया है ना, अथवा में क्या दिया है, यह सवाल आ रहा है तो कीजिए, अन्यथा आप दूसरे सवाल को भी हल कर सकते हैं। देखिए पाँच वर्ष पूर्व नूरी की आयु सोनू की आयु की तीन गुनी थी, दस वर्ष पश्चात नूरी की आयु सोनू की आयु की दो गुनी हो जाएगी, नूरी और सोनू की आयु कितनी होगी, कितना है छः नंबर का है, ठीक है। अगला सवाल चौथा नंबर का देखिए, एक बहुमंजिली भवन के शिखर से देखने पर एक आठ मीटर ऊंचे भवन के शिखर और तल के अवनमन कोण क्रमशः तीस अंश और पैंतालीस अंश है। बहुमंजिली भवन की ऊंचाई और दो भवनों के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। टोटल कितने नंबर का है, छः नंबर का। देखिए ये प्रश्न भी आपको हल करा चुके हैं, आप जाके प्लेलिस्ट से, मैथ के प्लेलिस्ट से जाके इसको भी आप इस सवाल को देख सकते हैं, ठीक है। अगला नंबर का देखिए, भूमि के एक बिंदु P से एक दस मीटर ऊंचे भवन के शिखर का उन्नयन कोण तीस अंश है। भवन के शिखर एवं ध्वज को लहराया गया है और पी से ध्वज के शिखर का उन्नयन कोण पैंतालीस अंश, ध्वज दंड की लंबाई और बिंदु पी से भवन की दूरी ज्ञात कीजिए। टोटल छः नंबर का। इन दोनों में से कोई एक सवाल हल करना है। इन सवालों को आप जरूर हल कीजिए, ठीक है। देखिए छठ पांचवा नंबर का सवाल क्या है कि एक बर्तन एक उल्टे शंकु के आकार का है, इसकी ऊंचाई आठ सेंटीमीटर है और इसकी ऊपरी सिरा सिरे की त्रिज्या पाँच सेंटीमीटर है। यह ऊपर तक पानी से भरा हुआ है, ठीक है। जब इस बर्तन में शीशे की कुछ गोलियां जिनमें प्रत्येक जीरो दशमलव पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक गोला है डाली जाती है तो इसमें से भरे हुए पानी का एक चौथाई भाग बाहर निकल जाता है। बर्तन में डाली गई शीशे की गोलियों की संख्या ज्ञात कीजिए। टोटल कितने नंबर का है? छः नंबर का प्रश्न रहेगा। अथवा में देखिए दिया है यहाँ पे कि एक गोलाकार कांच के बर्तन की एक बेलनाकार बेलन के आकार की गर्दन है जिसकी लंबाई आठ सेंटीमीटर और व्यास दो सेंटीमीटर है, जबकि गोलाकार भाग का व्यास आठ दशमलव पाँच सेंटीमीटर है। इसमें भरे जा सकने वाले पानी की मात्रा मापकर एक बच्चे ने यह ज्ञात किया कि इस बर्तन का आयतन तीन सौ पैंतालीस वर्ग सेंटीमीटर है। जांच कीजिए कि इस बच्चे का उत्तर सही है या नहीं, यह मानते हुए कि उपयुक्त मापन आंतरिक मापन पाई का मान आपको तीन दशमलव एक चार रखना है। टोटल छः नंबर। इन दोनों में से कोई एक प्रश्न आपको करना था। देखिए जितने भी प्रश्न आपको बताए हैं ये यूपी बोर्ड के द्वारा वायरल पेपर है, इसमें से आपके बोर्ड के एग्जाम में मैक्सिमम सवाल आता है, ठीक है। तो जितना प्रश्न बताए हैं बहुविकल्पी और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जितने भी बताए हैं उन सभी को आप एक दो बार जरूर हल कर लीजिएगा। यही पेपर आपके बोर्ड के एग्जाम में आता है, ठीक है। फ्रेंड्स आपको इसी प्रकार से प्रत्येक सब्जेक्ट का जितने भी वायरल पेपर है आप सभी को हल करा रहे हैं, ठीक है। तो आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें, जिससे कोई भी नया वीडियो कोई भी अपडेट आपको देते हैं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। और अब और इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने दोस्तों के पास शेयर करें।